लेकिन बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अपने जीवन के अंदर एक बार बहुत ज़्यादा मुस्कुराए थे और बहुत ज़्यादा हंसे थे। उसका एक विशेष कारण था कि बहुजन समाज के लोगों के लिए उन्होंने एक विशेष कार्य करा था। मैं चाहूँगा कि वो भी आप हमें बताएं कि बाबा साहब के चेहरे पे कब हंसी आई थी।
नहीं, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर 26 नवंबर 1949 को
जी।
सबसे ज़्यादा खुश हुए थे और उस दिन ये आलम था कि अपनी कोठी पर उन्हें लोगों को बुला करके चाय पार्टी दी और वहाँ से फिर वो सीधे देवनगर का जो खालसा कॉलेज है, ये प्लॉट उन्होंने हमारे लोगों को, दिल्ली के लोगों को दिलाया था और कहा था कि ये प्लॉट आप ले लो और इसकी फॉर्मेलिटी पूरी कर लेना।
जी। जी।
फॉर्मेलिटी वो पूरी कर नहीं पाए थे, तो इसलिए बाद में जिन्होंने फॉर्मेलिटी पूरी की हमारे सिख बंधुओं ने, उन्होंने उस प्लॉट को ले लिया विधिवत रूप से और उस पर खालसा कॉलेज बना दिया। तो इस खालसा कॉलेज वाली जगह पर बाबा साहब आए थे और उन्होंने कहा था कि आज मेरे जीवन का सबसे महान खुशी का दिन है। आज मैं पार्लियामेंट में ऐसा इंतजाम करके आ गया हूँ कि जो एक वोट की ताकत एक फ़कीर की होगी, वही वोट की ताकत एक राजा की होगी। जो, जो वोट की ताकत एक कलाकार की होगी, वही वोट की ताकत एक वैज्ञानिक की होगी। एक रानी की और महतरानी की अब बराबर कदर होगी। अब महारानी की कोख से महाराजा जन्म नहीं लेंगे, अब बैलेट बॉक्स से, बैलेट बॉक्स से महाराजाओं का यानी कि शासकों का जन्म होगा। तो मेरे जीवन का आज ये सबसे महत्वपूर्ण दिन है, सबसे बड़ी खुशी का दिन है।
रा, राजा का जन्म
और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जैसा बताते हैं कि वहाँ प्रहलाद मा-, प्रहलाद मार्केट है नज़दीक में, वहाँ से लड्डू मंगा करके वहाँ जनता में बांटे थे। वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर हमें अधिकार देकर खुश हो रहे हैं। आज के नेता अपने बच्चों के लिए कोठी बंगले के इंतजाम करके खुश होते हैं। धिक्कार है ऐसा बच्चों के नाम पर साधन जुटाने वालों को। और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की इस उदाहरण से महानता का पता चलता है। उन्होंने कभी भी अपने परिवार के लिए कुछ किया नहीं, जो कुछ किया हमारे लिए किया। और जब हमारे लिए करने में वो सफल हो गए, इस देश का संविधान बनाने में सफल हो गए, तो हमें अधिकारवान देखकर, हमें अधिकार संपन्न देखकर, पहले तो हम अधिकार शून्य थे, अब हम अधिकार संपन्न हो गए, तो उस अवस्था में देखकर उनको जितनी खुशी हुई थी जीवन में, इतनी खुशी उनको कभी नहीं हुई थी। आपने सुरेंद्र जी बिल्कुल सही पूछा, उनके जीवन का ये सबसे सुखद पल था।
जी। आप थे हमारे साथ Shanti Swaroop Boudh जी, जिन्होंने बताया कि बाबा साहब के चेहरे पे कब हंसी आई। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।